आज हम बात करेंगे Realty Media के सी ई ओ Dhruv Sharma ji से और जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर Realty Media किस तरह का मीडिया है।
जी विकास, मैं सभी को बताना चाहूँगा कि Realty Media एक डिजिटल फोरम है जो कि सिर्फ और सिर्फ रियल एस्टेट सेक्टर से संबंधित है। या मैं सबको ये भी बताना चाहूँगा कि ये देश का सबसे पहला डिजिटल मीडिया या कहें एक फोरम है जो कि रियल एस्टेट से जुड़ी समस्याओं पर आधारित है।
मगर ध्रुव जी, जहां तक मेरी जानकारी है देश में और भी मीडिया है जो रियल एस्टेट से संबंधित है, तो फिर Realty Media देश का पहला कैसे हुआ?
बिल्कुल सही कहा आपने विकास। देखिए, मीडिया का मतलब है खबरों को जनता तक पहुंचाना या न्यूज़ को ब्रॉडकास्ट करना। Realty Media एक ऐसा डिजिटल फोरम है जो न कि केवल खबरों को जनता तक पहुंचाएगा बल्कि उसका सॉल्यूशन भी देगा। रियल एस्टेट से जुड़ी जो भी समस्याएं हैं उसका सॉल्यूशन Realty Media देगा और फाइट फॉर your rights के मोटो पे Realty Media चलेगा। इसलिए मैं आपसे कह रहा हूं कि देश में इस तरह के का ये पहला प्रयास है।
तो सर, डिजिटल फोरम या मीडिया के लिए आपने रियल एस्टेट को ही क्यों चुना? ऐसा क्या घटनाक्रम हुआ कि आपने रियल एस्टेट पर फोकस मीडिया को ही चुना?
बहुत सही सवाल आपका विकास। देखिए, रियल एस्टेट इन चार पहलुओं से बनता है। पहला है बिल्डर जो कि प्रोजेक्ट बनाते हैं। दूसरा है उन्हीं बिल्डर के एम्प्लॉयज़ जो उस प्रोजेक्ट की मार्केटिंग करते हैं। तीसरा है ब्रोकर्स, एजेंट्स जो उस प्रोजेक्ट को ग्राहक तक पहुंचाते हैं। और चौथा खुद एक ग्राहक, एक कस्टमर, एक कंज्यूमर है। मैं बताना चाहूँगा आपको कि मैंने इन चार पहलुओं को बहुत करीबी से अनुभव किया है और रियल एस्टेट की एक बहुत ही डार्क साइड भी है जिसमें सभी पहलुओं को कुछ ना कुछ समस्या है या किसी न किसी समस्या से ये जूझ रहे हैं और उस समस्या का समाधान के लिए इस देश में कोई साझा मंच नहीं है। इसलिए ये एक पहल है Realty Media के माध्यम से, जहां ये सभी पहलू अपनी समस्याएं सामने रख सकते हैं और Realty Media उसका सॉल्यूशन देगा।
तो सर, आपको ऐसा क्यों लगता है कि रियल एस्टेट के लिए एक्सक्लूसिव मीडिया होना जरूरी है?
देखिए विकास, जहां तक बात करें मीडिया की तो हर क्षेत्र में डेडिकेटेड मीडिया है। बॉलीवुड के लिए, स्पोर्ट्स के लिए, राजनीति के लिए हज़ारों मैगजीन्स हैं, चैनल्स हैं, रेडियो स्टेशंस हैं। लेकिन क्या कभी आपने सुना है कि कोई एक ऐसा मीडिया जो कि केवल सिर्फ रियल एस्टेट के बारे में बात कर रहा हो और कुछ नहीं? चार चालीस हज़ार करोड़ के इस टर्नओवर वाले कारोबार के लिए इस देश में कोई साझा मंच नहीं। हाँ, कुछ प्रिंट मीडिया हैं या कुछ फोरम्स हैं जो कि रियल एस्टेट की बात करते हैं, लेकिन वो सिर्फ बिल्डर के अच्छाई दिखा रहे हैं।
तो सर, इतना कुछ सुनने के बाद बात समझ में तो आई, लेकिन आपको नहीं लगता कि इस फील्ड में कहीं ना कहीं चैलेंजेस भी बहुत सारे हैं?
<laughs> चैलेंजेस तो हर फील्ड में ही है और मुझे चैलेंजेस कुछ ज़्यादा ही पसंद है। सही कहा आपने, चैलेंजेस हैं और Realty Media उन्हें फेस भी कर रहा है, लेकिन मुझे चिंता इसलिए नहीं है क्योंकि एक्सपर्ट्स के रूप में जो लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं उनके होते हुए Realty Media किसी भी चैलेंज को एक्सेप्ट करने के लिए तैयार है।
तो सर, किस तरह के चैलेंजेस आए हैं अभी तक?
इस बात को अभी हम नहीं करेंगे क्योंकि देखिए अभी तो ये एक शुरुआत ही है।
सर, कुछ आखिरी सवाल, क्या Realty Media केवल बिल्डर्स के खिलाफ है?
नहीं, बिल्कुल नहीं। देखिए, Realty Media उन सभी के लिए एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिनके साथ अन्याय हो रहा हो, फिर चाहे वो बिल्डर्स, ब्रोकर्स या बिल्डर के एम्प्लॉयज़ ही क्यों ना हो। देखिए विकास, ग्राहक के ग्राहक के साथ ही नहीं कि सबके साथ कुछ ना कुछ समस्या ज़रूर है, और जिनके साथ भी एक कोई ना कोई अन्याय हो रहा हो वो Realty Media डॉट इन पे अपना को रजिस्टर करके अपनी शिकायत दर्ज कर सकते हैं और Realty Media उन सभी के न्याय के लिए फाइट करेगा।
तो सर, क्या Realty Media सिर्फ और सिर्फ डिजिटल मीडिया ही रहेगा?
हम जल्द ही प्रिंट मीडिया में एक मैगजीन के रूप में आ रहे हैं और उसके बाद इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में भी हम जल्द ही उतरेंगे।
सर, इस छोटी सी यात्रा की कुछ खास उपलब्धियां।
सही कहा आपने, अभी तो यात्रा की शुरुआत हुई है। फरवरी दो हज़ार सत्रह को हमने ये फोरम लॉन्च किया था और मात्र तीन महीनों की अपार सफलता से मैं काफ़ी उत्साहित और आशान्वित हूँ कि ये मुहिम एक सही दिशा में जा रही है।
सर, आखिरी में जाते जाते हमारे दर्शकों के लिए कोई खास संदेश?
सबसे पहले मैं धन्यवाद करना चाहूँगा Realty Media का टीम का और उसके बाद उन सभी लोगों का जो कि इस मुहिम से जुड़े हुए हैं, और मैं अनुरोध करता हूँ उन सभी लोगों से जो इसे अभी देख रहे हैं कि आइए मिलकर इस मुहिम को आगे बढ़ाते हैं।
Realty Media का एक संक्षिप्त विवरण हमने जाना Realty Media के सी ई ओ Dhruv Sharma ji से। और अधिक जानकारी के लिए लॉग इन करें Realty Media डॉट इन पर और अपने आप को रजिस्टर करके इस मुहिम को आगे बढ़ाएं। धन्यवाद।